कॉंग्रेस ने भी अपनी तैयारी एलेक्शन की जोरो शोरो से शुरू कर दी है और इसका प्रमान कल के बूथ चलो अभियान से ही हो गया है इन फैक्ट जो बिगुल है कॉंग्रेस ने फूग दिया है और बीजे भी जिस तरीके से बूथ लेवल पर जाकर डो टो डो कैम्पेइन कर रही है अपने बूथ लेवल के अधिकारियों को बिलकुल उन्होंने पकड के रखा हुआ है जितने भी पद अधिकारी है उनको कहा गया है कि बहुत ही स्ट्रिक्ली जाके वोटर से कनेक्ट किया जाए गवनेंस का मेसेज दिया जाए बिलकुल उसी तरह कॉंग्रेस ने भी बूथ चलो अभियान के शुरुवात कल से यानि कि 26 जून से शुरू कर दी है अब यह लगातार चलेगा और जितने भी पद अधि अधिविटी एकदम बढ़ा दी जाए और इसी क्रम में अगर हम बात करें तो लगातार जो मिनिस्टर्स हैं बड़े लोगों का आना जाना भी हमको देखने को मिल रहा है क्रूशल मीटिंग होगी एक्षी सी पर ओल इंडिया कॉंग्रिस कमीटी के हिट कॉर्टर अग्बर रोट पर ये मीटिंग चलेगी और इस मीटिंग में राहूल गांदी जो विदेश्ट से अभी रिसेंटली वापस आए हैं वो शामिल हो सकते हैं और इस मीटिंग में एलेक्शन के मद्दे नजर क्या इसी जिम्मधारिया है जो देनी है इस बार एलेक्शन मैनिफेस्टों में क्या इसी चीजे होंगी जो वोटर्स को अट्रेक्ट करने में काम आएगी और क्या स्ट्राटिजीज इसमें डिसाइड की जाएगी बिल्कुल एलेक्शन को लेकर क्या अट्रेक्टिव स्ट्राटिजीज होंगी पैडी प्रोक्योर्मेंट को लेकर क्या डिसिजन लेना है ये सारी जमेदारियां भी दी जाएंगी और elections related बहुत सारी committee का जो गठन होता है उस direction में भी काफी सारे extensive discussions भी किये जाएंगे CM चहरा कौन होगा माना जा रहा है कि Chief Minister पुपेश बखेल वही CM चहरा होंगे Congress का लेकिन इस पे अभी ICC की मोहट लगनी बाकी है तो इन सारी चीजों पर discussion होगा और इसके अलावा अगर हम बात करें तो बूत लेविल चलो बूत अभियान जो यह इनका अभियान है जो बूत लेविल पर शुरू हो चुका है इसकी तयारी जो दोरो शोरो से शुरू हुई है वो बस्तर संभाग से शुरू हुई है बस्तर संभाग Congress के लिए बहुत important होने वाला है क्योंकि पिछली बार 2018 के जब विदानसभा elections हुए थे बारा की बारा seat Congress के पास गई थी और यह performance Congress का अब तक का बेस performance था पूरे बस्तर संभाग की बारा seat Congress के पास थी और वही performance वापस मिमिक करने की कोशिश करेगा Congress और इसलिए अपने चलो बूत अभ्यान की शुरुवात Congress ने बस्तर से की है और बस्तर में जो चित्रकोट विकास खंड के जो पददिकारी है प्रभारी है वो है टीएस बाबा टीएस बाबा कल बस्तर में मौजूद रहे उन्होंने जितने भी अपने कारे करता हैं कारे करताओं से बात करने की कोशिश की उनके समस्याओं को सुना और जितने समाधान हो सके उसे भी करने की कोशिश की कल बुपेश बगेल मुखे मंतरी उनका भी बस्तर जाना तैथा लेकिन जैसे कि आप देख सकने हैं खराम मौसम के तहट वो नहीं जा पाए लेकिन अपने सारे कारे करताओं से वो वीडियो कॉनसिंग के जरिये उन्हों और उन्होंने यह मैसेच स्पश्टूट से दे दिया कि जितने भी कारे करता हैं दस हजार पदिकारी हैं और बूत लेविल पे बस्तर संभाग में जो 10,000 पदिदिकारी हैं उनको इंस्ट्रक्शन दियेगा हैं कि वो जल्द से जल्द अपने बूत लेवल अभियान को भी सशक्त करें और इसके थूर करें कि कॉंग्रेस की वापसी इस बार भी जोरो शोरो से बस्तर के 12 विधानसभाद सीटों पर होगी इस बार जैसे कि मैं सारी सीटों को बचाने के लिए बीजेपी के पल्ले में जाने से इसलिए कॉंग्रेस ने शुर्वात बस्तर से कर ली है दोनों पार्टी अलगातार अपने चुनावी रणनीती ताय करने में भी भिड़ गए हैं और इसी क्रम में आज कुमारी शालजा भी यहां पर झालजा है